जय हिंद भाइयों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं आपके ही अपने चैनल Fantasy Zone में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच होने वाले हाई वोल्टेज मैच के बारे में और साथ में प्लेयर वाइज एनालिसिस करके बताएंगे कि कौन सा प्लेयर सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहेगा इस मैच में आपके लिए। साथ ही साथ कैप्टन वाइस कैप्टन का सबसे बेस्ट चॉइस कौन होने वाला है, कौन बनेगा आज का गेम चेंजर ग्रैंड लीग में, सब कुछ खुल के डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो भाइयों यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करूं इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो या चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई फ्रेश वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है टेलीग्राम। अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़े नहीं हो तो टेलीग्राम जल्दी से जुड़ जाइएगा। टॉस के बाद जो भी आ, मैच के रिलेटेड जो भी फाइनल अपडेट होता है, प्लेइंग इलेवन से लेकर पिच रिपोर्ट से लेकर जो भी फाइनल टीम होता है हमारा, वो आपको टेलीग्राम चैनल में फ्री में मिलता है। तो भाइयों टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन और फास्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा। लिंक के लिंक पर क्लिक करके आप सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए भाइयों यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की। ठीक है, दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच खेला जाने वाला है और साथ में पेसर वर्सेस स्पिन की बात की जाए, पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो पेसर वर्सेस स्पिन दोनों ही यहाँ पे डोमिनेट करते हैं। तो यहाँ पे ये बात को ध्यान में रख के आपको टीम बनाना चाहिए। ठीक है, आप यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर की बात की जाए तो 211 तक यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर बना है और साथ में लोएस्ट स्कोर यहाँ पे 55 तक बना है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इस पिच पे फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने वाले टीम से ज़्यादा सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग करने वाले टीम को मदद मिलता है। मतलब यहाँ पे बल्लेबाज को सेकेंड इनिंग्स में मदद मिलता है और फर्स्ट इनिंग्स में बॉलर को मदद मिलता है। तो ये बात को ध्यान में रखना, टॉस एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ठीक है, इस मैच इस मैच में। तो ये बात को ध्यान में रखना, ठीक है। तो चलिए भाइयों सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आज का ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन यहाँ पे तैयार करते हैं। तो सबसे पहले अगर विकेट कीपिंग सेक्शन पे आप नज़र डालेंगे तो यहाँ पे पाकिस्तान की तरफ से आपको देखने को मोहम्मद रिजवान और इंडिया की तरफ से ऋषभ पंत आपको देखने को मिल जाएगा। तो ऋषभ पंत के यहाँ पे एवरेज की बात की जाए टी ट्वेंटी में 23 का एवरेज है और बाकी लास्ट करंट करंट फॉर्म के हिसाब से लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो एक मैच में 44, एक मैच में 33 और एक मैच में 24 रन इनकी तरफ से आया है। बाकी रिजवान की बात की जाए, मोहम्मद रिजवान ने भी इनका जो एवरेज है टी ट्वेंटी में वो 49 का एवरेज है और लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस करंट करंट फॉर्म के हिसाब से आप देख सकते हो एक मैच में 69 है, एक मैच में 14 है और एक मैच में 37 है, ठीक है।
तो यहाँ पे ऋषभ पंत भी इंपॉर्टेंट है, मोहम्मद रिजवान भी इंपॉर्टेंट है। और मोहम्मद रिजवान का जो बैटिंग ऑर्डर है वो टॉप ऑर्डर में, और यहाँ पे Rishabh Pant third fourth down में बैटिंग करने आ रहा है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पे ऋषभ पंत भी और मोहम्मद रिजवान की रिजवान भी, ठीक है। तो कुछ इस हिसाब से हम ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट टीम टीम वन में यहाँ पे मोहम्मद रिजवान के साथ मैं एक टीम क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, मोहम्मद रिजवान के साथ, ठीक है, मोहम्मद रिजवान और साथ में यहाँ पे बाबर आजम, ठीक है, बाबर आजम बाबर आजम, ठीक है। और साथ में यहाँ पे फखर जमान आपको देखने को मिल जाएगा। इनका जो एवरेज है ट्वेंटी थ्री का एवरेज है। लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो एक मैच में सेंचुरी लगाए हैं और बाकी दो मैच में लगातार मतलब दो मैच में फ्लॉप हुई है, ठीक है। और एस अली की बात की जाए तो एस अली का थर्टी ट्वेंटी थ्री का एवरेज है और बाकी तीनों मैच में लास्ट मतलब करंट फॉर्म के हिसाब से बात की जाए तो तीन मैच में इनका जो परफॉर्मेंस है, एक मैच में बीस, एक मैच में उन्नीस, एक मैच में अठारह है। यहाँ पे एक बात, एस अली का मतलब एवरेज भी ठीक ठाक है, लेकिन इनकी तरफ से लास्ट तीन मैच में परफॉर्म कुछ खास नहीं आया है। बैटिंग ऑर्डर भी लगभग सेकेंड डाउन में बैटिंग करने आ रहा है, मतलब सिलेक्शन परसेंटेज भी डाउन है। तो भाई ग्रैंड लीग के लिए मतलब एक अपॉर्चुनिटी बन सकता है, ठीक है। यहाँ पे तो एस अली को इस हिसाब से यहाँ पे पिक करेंगे, एस अली को, ठीक है। ये रहेगा पाकिस्तान की तरफ से हमारा ये तीन स्पॉट। बाकी इंडिया की तरफ से जो दो स्पॉट आएगा यहाँ पे मैं ट्राई करूंगा रोहित शर्मा और केएल राहुल को, ठीक है। केएल राहुल और रोहित शर्मा को ट्राई करूंगा यहाँ पे, केएल राहुल और रोहित शर्मा, ये रहेगा कॉम्बिनेशन। बाकी यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो ऑलराउंडर सेक्शन में आपको इंडिया की तरफ से देखने को मिल जाएगा हार्दिक पांड्या। आ, इनका जो एवरेज है 23 का एवरेज है और लास्ट तीन मैच में दो विकेट चटकाए हैं। और बैटिंग परफॉर्मेंस की बात की जाए तो करंट फॉर्म के हिसाब से बात की जाए तो एक मैच में 28, एक मैच में 4 और एक मैच में 31 का इनका इन, इनके नाम है ये पारी, ठीक है। और साथ में आर जडेजा आपको देखने को मिल जाएगा। आर जडेजा की जडेजा का भी यहाँ पे एवरेज 23 का है। इनका जो लास्ट मैच तीन मैच का परफॉर्मेंस है, एक मैच में 27, एक मैच में 16 और एक मैच में 7 है। बाकी तीन मैच में तीन विकेट भी इनके नाम है। बाकी पाकिस्तान की तरफ से आपको यहाँ पे शादाब खान देखने को मिल जाएगा, 18 का एवरेज से ये ये ऑलराउंडर रन बनाता है। और लास्ट तीन मैच की बात की जाए तो लास्ट तीन मैच में एक मैच में 48, एक मैच में 34, एक मैच में 21 का पारी इन्होंने खेला है और तीन मैच में एक विकेट चटकाए हैं। और साथ में मोहम्मद नवाज की बात की जाए तो मोहम्मद नवाज ने लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस आप यहाँ पे देख सकते हो, एक मैच में सत्ताईस है, एक मैच में चार है और एक मैच में बारह है, ठीक है जी।
और तीन मैच में चार विकेट भी इनके नाम है। तो यहाँ पे हमने मतलब मोहम्मद रिजवान को लिया, बाबर आजम को लिया, एस अली को लिया। अब यहाँ पे ट्राई करेंगे ऑलराउंडर, ठीक है। ऑलराउंडर में ऑलराउंडर में यहाँ पे एस पांड्या, हार्दिक पांड्या और साथ में यहाँ पे आर जडेजा, ये कॉम्बिनेशन रहेगा हमारा, ठीक है जी। और साथ में यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो बॉलिंग सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो बॉलिंग सेक्शन में आपको यहाँ पे इंडिया की तरफ से आर अश्विन देखने को मिल जाएगा, राइट हैंडर ऑफ ब्रेक है, सामने लेफ्ट हैंडर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा खुशदिल शाह, मोहम्मद नवाज, आ, उसके बाद आपको फ़खर जमान, ठीक है। तो तीन के तीन यहाँ पे लेफ्ट हैंडर है, तो आर अश्विन भी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है इस मैच में और साथ में बैटिंग का बैकअप, ठीक है। तो ये बात को ध्यान में रखना है आपको। और साथ में भुवनेश्वर कुमार भी आपको देखने को मिल जाएगा। भुवनेश्वर कुमार का लास्ट दो मैच का परफॉर्मेंस की बात की जाए तो करंट फॉर्म बढ़िया है, लेकिन लास्ट तीन मैच में कुछ खास इनकी तरफ से परफॉर्म नहीं आया है। तीन मैच में दो विकेट इन्होंने चटकाए हैं, ठीक है। तो भुवनेश्वर कुमार भी इस मैच में इंपॉर्टेंट रहेगा भाई। अगर इंडिया फास्ट इनिंग्स में बॉलिंग करे तो भुवनेश्वर कुमार को आप आंख बंद करके ट्राई करो, ठीक है। स्मॉल लीग में भी ट्राई करो, ठीक है। युजवेंद्र चहल इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। युजवेंद्र चहल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तब रहेगा जब सेकेंड इनिंग्स में इंडिया बॉलिंग करे, ठीक है। सेकेंड इनिंग्स में इंडिया बॉलिंग करे तब यहाँ पे युजवेंद्र चहल इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी युजवेंद्र युजवेंद्र चहल तो इंपॉर्टेंट है ही, मतलब फर्स्ट इनिंग्स में भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन सेकेंड इनिंग्स में फर्स्ट इनिंग्स से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। युजवेंद्र चहल क्वालिटी स्पिनर है, आपको किसी भी कंडीशन में विकेट चटका के दे सकता है, इसीलिए युजवेंद्र चहल को मस्ट ट्राई करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे एक आप देख सकते हो युजवेंद्र चहल का लास्ट तीन मैच का परफॉर्मेंस की बात की जाए तो तीन मैच में सात विकेट चटका के आ रहा है भाई, ठीक है। और साथ में अर्शदीप सिंह लास्ट तीन मैच में चार विकेट इनके नाम है, ठीक है। तो ये रहा इंडिया इंडिया की तरफ से बैटिंग बॉलिंग सेक्शन का लेखा जोखा। बाकी पाकिस्तान की बात कर लेते तो यहाँ पे एन शाह आपको देखने को मिल जाएगा। एन शाह के परफॉर्मेंस भी ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस है भाई। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे तीन मैच में, एक मैच में पांच विकेट, एक मैच में दो विकेट, एक मैच में यहाँ पे तीन विकेट, मतलब तीन मैच में दस विकेट चटका के आ रहा है एन शाह, ठीक है। और राइट हैंडर फास्ट बॉलर है, ठीक है। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा शाहनवाज धानी। शाहनवाज धानी का लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो तीन मैच में तीन विकेट इन्होंने चटकाए हैं। हरीश श्रॉफ की बात की जाए तो तीन मैच में छह विकेट चटकाए हैं, डेथ में बॉलिंग करने आएगा और साथ में ए सिंह भी डेथ में बॉलिंग करने आएगा, ठीक है। और साथ में यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन फिल फिल करने की बात आते हैं तो यहाँ पे मैं आर अश्विन को ट्राई करने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे हमने बाबर आजम को लिया, मोहम्मद रिजवान को लिया, ठीक है। दोनों ओपनर को हमने ट्राई किया, ठीक है ना। अब फ़खर जमान को हमने ड्रॉप किया इस match में, ठीक, अरे इस टीम में, ठीक है। और साथ में फ़खर जमान के साथ यहाँ पे ए अली, खुशदिल शाह, शाह शादाब खान, मोहम्मद नवाज तक हमने ड्रॉप कर दिया भाई, ठीक है। तो यहाँ का जो विकेट गिरेगा, मतलब first innings first top order जब आएगा ना भाई, तो बॉलिंग कौन डालेगा? यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार डालेगा, ए सिंह डालेगा, ठीक है। तो ये दोनों को हमने अगर ले लिया तो भाई सामने का टॉप ऑर्डर लेना के कोई मतलब ज़रूरी नहीं है ना। तो इसीलिए हम यहाँ पे ए सिंह को और भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप करेंगे इस टीम में, क्योंकि हमने टॉप ऑर्डर को पिक किया है, ठीक है। कुछ इस हिसाब से देखो भाई, match में मतलब सक्सेस होना या ना होना, विनिंग होना या लॉस होना, वो बात की बात है, लेकिन लॉजिक को तो फॉलो करना चाहिए, है ना। तो इस लॉजिक के अनुसार यहाँ पे हम यह ट्राई करेंगे आर अश्विन को, आर अश्विन को ट्राई करेंगे, ठीक है। और साथ में युजवेंद्र चहल को ट्राई करेंगे, युजवेंद्र चहल को ट्राई करेंगे, ठीक है। हमने ए सिंह को ड्रॉप किया, भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप किया, इसीलिए क्योंकि हमने टॉप ऑर्डर दो बल्लेबाज को सिलेक्ट किया है, ठीक है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे बाकी है दो स्पॉट। दो स्पॉट में करना क्या है, हमने यहाँ पे केएल राहुल को सिलेक्ट किया, रोहित शर्मा को पिक किया है, ठीक है। तो इस हिसाब से हमको यहाँ पे पिक करना है बॉलर, ठीक है ना। अब यहाँ पे इस बॉलिंग सेक्शन में एन शाह को ट्राई करेंगे, एन शाह को, और साथ में शाहनवाज दहानी को, ये रहेगा कॉम्बिनेशन भाई, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो यहाँ पे मैं हार्दिक पांड्या के ऊपर ट्राई करूंगा कैप्टन, ठीक है। और वाइस कैप्टन आप चाहो तो बैटिंग सेक्शन में भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। मोहम्मद रिजवान को भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं ये इस टीम में मेरा कैप्टन रहेगा हार्दिक पांड्या और वाइस कैप्टन रहेगा मोहम्मद रिजवान। I hope भाइयों ये मतलब ये कॉम्बिनेशन आपको क्लियरली समझ में आ गया है, तो आप स्क्रीनशॉट लेके आप रख सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे टीम पे। तो दूसरे टीम में हमको यहाँ पे ट्राई करना है ऋषभ पंत को, तो ऋषभ पंत हमारा रहेगा पिक, ठीक है, आर पंत, ठीक है, आर पंत को हमने ट्राई किया। अब देखिए यहाँ पे रोहित शर्मा को ट्राई किया, केएल राहुल को ट्राई किया, ठीक है, विराट कोहली को ड्रॉप किया, सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप किया। तो हम इस टीम में इस टीम में हम टॉप ऑर्डर दोनों बल्लेबाज को ड्रॉप करेंगे, के यहाँ पे रोहित शर्मा को ड्रॉप करेंगे, केएल राहुल को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। यहाँ पे सूर्य कुमार यादव को ट्राई करेंगे जो कि इनफॉर्म बल्लेबाज है। आप देख सकते हो इनका जो एवरेज है थर्टी सेवन का एवरेज है, चौबीस, सेवेंटी सिक्स और ग्यारह जैसे पारी इनके नाम है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्राई करेंगे सूर्य कुमार यादव को, एस यादव को, ठीक है। और साथ में यहाँ पे विराट कोहली को ट्राई करेंगे। अगर आपको विराट कोहली रिस्की पिक लग रहा है तो आप रोहित शर्मा के साथ जाइएगा इस स्पॉट में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे विराट कोहली को ट्राई कर रहा हूँ, वी कोहली को, ठीक है। तो ये रहेगा बैटिंग सेक्शन का इंडिया की तरफ से। और साथ में यहाँ पे पाकिस्तान की बात की जाए तो यहाँ पे फखर जमान को हम ट्राई करेंगे और बाबर आजम को ट्राई करेंगे भाई, ठीक है। बाबर आजम को मस्ट ट्राई करेंगे इस मैच में, बाबर आजम और साथ में फखर जमान, फखर जमान। अब हार्दिक पांड्या को हमने कैप्टन ट्राई किया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे करना क्या है इस मैच में, हार्दिक पांड्या इस टीम में हार्दिक पांड्या को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। हार्दिक पांड्या के जगह पे यहाँ पे हम ट्राई करेंगे शादाब खान को, शादाब खान को। अब चाहो तो यहाँ पे ट्राई कर सकते हो हार्दिक पांड्या को मस्ट पिक रखे, मतलब यहाँ पे आप जैसे कि हार्दिक पांड्या कंफर्म रहेगा, ठीक है, हार्दिक पांड्या कंफर्म रहेगा। आप रविंद्र जडेजा की जगह आप यहाँ पे शादाब खान को ट्राई कर सकते हैं, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये रहेगा ऑलराउंडर सेक्शन का कॉम्बिनेशन। बाकी चलते हैं बॉलिंग सेक्शन की कॉम्बिनेशन की तरफ। तो यहाँ पे हमने पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान को ड्रॉप किया है, ठीक है, और बाबर आजम फखर जमान को ट्राई किया है, ठीक है। तो यहाँ पे से मोहम्मद रिजवान को इसीलिए ड्रॉप किया है क्योंकि मतलब इस टीम के लॉजिक के अनुसार मोहम्मद रिजवान आउट होने वाला है। तो कौन इनका विकेट लेगा, भुवनेश्वर कुमार लेगा, हर्षदीप सिंह लेगा, दोनों में से किसी एक लेगा। तो यहाँ पे मैं ये सिंह को ट्राई करूंगा, ठीक है, ये सिंह को ट्राई करूंगा और साथ में यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार को ट्राई करूंगा, ठीक है, ए सिंह और भुवनेश्वर कुमार, ये रहेगा बॉलिंग सेक्शन, ठीक है। बाकी पाकिस्तान की बात आते हैं तो यहाँ पे देखिए हमने रोहित शर्मा, केएल राहुल दोनों को ड्रॉप किया है, ठीक है। तो हरीश रऊफ को ट्राई करेंगे, शुरुआती में डालिंग बॉलिंग डालने आ, आ रहे हैं, और यहाँ पे ट्राई करेंगे शाहनवाज दानी को। ये दो बल्लेबाज को बैटिंग को हम यहाँ पे सॉरी गेंदबाज को हम ट्राई करेंगे यहाँ पे, ठीक है, हरीश रऊफ और यहाँ पे शाहनवाज धानी, ये रहेगा टीम टू का कॉम्बिनेशन लॉजिक के साथ। तो भाइयों इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो भाई देखो यहाँ पे जो भी टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करेगा बॉलिंग सेक्शन पे मेरा फोकस रहेगा। मतलब अगर इंडिया पहले इनिंग्स में बॉलिंग करे तो ए सिंह कैप्टन होगा, वाइस कैप्टन भुवनेश्वर कुमार होगा, बीसी ये रहेगा। अगर पाकिस्तान करे तो कैप्टन रहेगा हरीश रऊफ और शाहनवाज दानी रहेगा बीसी। भाई कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए।
जो टीम पहले इनिंग्स में बॉलिंग करेगा वही बनेगा captain vice captain team number two में, ठीक है। तो ये रहेगा कॉम्बिनेशन आपका। अब चलते हैं यहाँ पे टीम तीसरे टीम पे। अब चाहो तो यहाँ पे आप बॉलिंग बैटिंग सेक्शन में भी आप फोकस करते हो, ठीक कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि बैटिंग को भी इस पिच में अच्छा खासा मदद मिलता है, ठीक है ना। तो ये बात को ध्यान में रख के आप कॉम्बिनेशन बनाना आप, आपको चाहिए, ठीक है। तो चलिए भाइयों यहाँ पे बाकी यहाँ पे बात कर लेते हैं तीसरे टीम पे। तीसरे टीम की बात कर लेते हैं। तो तीसरे टीम में यहाँ पे मोहम्मद रिजवान के साथ यहाँ पे मैं ट्राई करूँगा ऋषभ पंत को। ये दोनों विकेट कीपिंग यहाँ पे रहेगा तीसरे टीम पे। अब बाकी कौन सा मतलब कौन सा स्पॉट से ये स्पॉट आएगा। अब देखिए यहाँ पे जो होगा ना, ये स्पॉट होगा बैटिंग सेक्शन से, एक बैटिंग सेक्शन शिफ्ट होके यहाँ पे जाएगा, जो कि है बाबर आजम का स्पॉट, क्योंकि दोनों टीम में लिया है। अब इस टीम में ड्रॉप कर देंगे भाई, ठीक है, रिस्क लेना पड़ता है, ठीक है ना। तो ये बात को ध्यान में रख के यहाँ पे दोनों टीम में तो हमने ट्राई किया, अब एक टीम से मैं ड्रॉप करके यहाँ पे ऋषभ पंत का स्पॉट तैयार करूंगा, ठीक है। तो बाबर आजम का स्पॉट टीम नंबर थ्री में नहीं रहेगा, ठीक है। अच्छा, अब चलते हैं इंडिया की तरफ। यहाँ पे टीम तीसरे टीम पे बैटिंग सेक्शन का कॉम्बिनेशन की तरफ। रोहित शर्मा के साथ यहाँ पे मैं सूर्य कुमार यादव को ट्राई करूंगा, सूर्य कुमार यादव और साथ में रोहित शर्मा, ठीक है, ये रहेगा कॉम्बिनेशन। और साथ में यहाँ पे फखर जमान, हमने एस अली को ट्राई किया है। अब ए अली जिनका एवरेज सत्रह का है, इनका परफॉर्मेंस आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक मैच में तेईस, एक मैच में तीन, एक मैच में पच्चीस है, ठीक है। और खुशदिल शाह, खुशदिल शाह के साथ एक ही प्लस पॉइंट है कि भाई कभी-कभी बॉलिंग डालने भी आ जाता है, तो ये बात को ध्यान में रखते हुए खुशदिल शाह को यहाँ पे ट्राई करेंगे हम, ठीक है, खुशदिल शाह को ट्राई करेंगे। फखर जमान इस मैच में मतलब हमने रिजवान को लिया, बाबर आजम को ड्रॉप किया, फखर जमान को ड्रॉप किया, ए अली को ड्रॉप किया, ए अली को ड्रॉप किया, मतलब यहाँ पे चार बल्लेबाज को हम ड्रॉप कर रहे हैं भाई। खुशदिल शाह के साथ हम जा रहे हैं, के शाह, ठीक है। तो ये बात को ध्यान में रखना। तो यहाँ पे ये रहेगा कॉम्बिनेशन। टीम नंबर जो तीसरा टीम है ना भाई, थोड़ा रिस्की होने वाला है। अगर आप चाहो तो के शाह के जगह आप फखर जमान को ट्राई कर सकते हैं या फिर आप बाबर आजम को ट्राई कर सकते हैं भाई, ठीक है। बाकी मैं रिस्क लेना लेने वाला हूँ खुशदिल शाह के साथ। रिस्क लेने का रीजन मैं आपको बता दिया कि भाई बॉलिंग भी कभी-कभी डाल देते हैं, ठीक है ना, तो इसीलिए यहाँ पे मैं खुशदिल शाह के साथ जाने वाला हूँ। बाकी ऑलराउंडर स्पॉट, ऑलराउंडर स्पॉट में यहाँ पे दो टीम में हार्दिक पांड्या को ट्राई किया, ठीक है। अब तीसरे टीम में हार्दिक पांड्या ड्रॉप करके यहाँ पे आर जाडेजा आएगा, आर जाडेजा। अब यहाँ पे मोहम्मद नवाज के स्पॉट कंफर्म हो जाएगा, मोहम्मद नवाज, ठीक है। ये रहेगा ऑलराउंडर सेक्शन का कॉम्बिनेशन। अब बॉलिंग सेक्शन की बात आते हैं, तब यहाँ पे हमने मोहम्मद रिजवान को पिक किया। उसके बाद यहाँ पे देखिए बाबर आजम, फखर जमान, ए अली, ए अली, मतलब चार बल्लेबाज को ड्रॉप किया। तो चार बल्लेबाज का विकेट कौन लेगा? यहाँ पे ओपनर भी ले सकता है, मिडलर भी ले सकता है, ठीक है। तो आर अश्विन को लेंगे, ए सिंह को लेंगे, ठीक है, आर अश्विन और ए सिंह। अब चाहो तो आर अश्विन की जगह आप भुवनेश्वर कुमार को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी यहाँ पे दो स्पॉट में बॉलिंग सेक्शन यहाँ पे हमने ट्राई किया है आ, रो, रोहित शर्मा साथ में सूर्य कुमार यादव, KL Rahul drop, Virat Kohli drop. तो दो बल्लेबाज टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज है, विकेट कौन लेगा? हरीश श्रॉफ लेगा या फिर शाहनवाज दानी लेगा या फिर एन शाह लेगा, ठीक है। ऐसा तो नहीं है भाई मिडल ऑर्डर में आके खुशदिल शाह इनका केएल राहुल का विकेट लेके जाए ओपनर में, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। शुरुआती में जो भी बॉलर बॉलिंग डालेगा वो भी केएल राहुल का विकेट ले सकता है। हाँ वो बात अलग है, अगर केएल राहुल अच्छा खासा परफॉर्म कर गए, पंद्रह बीस पचास सत्तर रन बना के गए, तो मिडल ऑर्डर का कोई बल्ले गेंदबाज विकेट ले सकता है, ठीक है। तो प्रेडिक्शन कुछ लॉजिक के अनुसार होना चाहिए। यहाँ पे अगर आ, हमने रोहित शर्मा के साथ सूर्य कुमार यादव को इसीलिए रखा क्योंकि आ, मतलब विकेट फर्स्ट गिरने वाला है, इसके हिसाब से देखिए रोहित शर्मा को हमने रखा है, रख के सूर्य कुमार यादव को ट्राई किया है, ठीक है ना। तो बहुत ही फास्ट दो विकेट गिरने वाला है, इस हिसाब से हम इस कॉम्बिनेशन के तैयार कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हरीश श्रॉफ और साथ में शाहनवाज दानी, मतलब हरीश श्रॉफ और साथ में एन शाह को यहाँ पे ट्राई करेंगे, ठीक है। हरीश श्रॉफ और एन शाह, ये कॉम्बिनेशन रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे बात आते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन का, तो यहाँ पे रोहित शर्मा को बीसी ट्राई करूंगा मैं, बीसी, ठीक है, और आर जाडेजा को कैप्टन ट्राई करेंगे। देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन का जो कॉम्बिनेशन थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है टॉच के हिसाब से, ठीक है। तो भाइयों ये रहा तीन टीम का कॉम्बिनेशन लॉजिक के साथ। जो भी कंफ्यूजन होगा ना अब सीधा मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। मैं हर किसी कमेंट का रिप्लाई करता हूं। तो भाइयों आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आज का ये प्रेडिक्शन कैसा लगा है। बाकी जो भी फाइनल अपडेट होगा, इंपॉर्टेंट अपडेट होगा, मैं लाइव सेशन में आके आपको दूंगा। तो मिलते हैं अगले और एक ज़बरदस्त वीडियो में, तब तक के लिए खुद का ख्याल जरूर रखिएगा। जय हिंद।